हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall. मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज का टॉपिक है best WordPress Cloud Hosting. तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको एक बहुत ही कमाल का cloud hosting बताने वाला हूं जो कि WordPress websites के लिए बहुत ही कमाल की रहने वाली है। और गाइज यहां पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज है कि आपको यहां पे मिलेगा हंड्रेड परसेंट अप टाइम और मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा एक डिस्काउंट लिंक भी जो कि आपको इसी video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसके थ्रू जाकर आपको मिलेगा टोटल सेवेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट। और अगर आप हमारे लिंक के थ्रू परचेस करोगे तो आपका रिन्यूअल प्राइस भी सेम रहेगा। और गाइस इतना ही नहीं, मैं अपने पर्सनल लेवल पे आपको कुछ प्रीमियम थीम्स और प्लगइन्स भी प्रोवाइड कराऊंगा ताकि आप अपने website को बिना कोई एक्स्ट्रा खर्चे के बना पाओ। ठीक है, तो वो कौन से प्रीमियम थीम्स और प्लगइन्स है, क्या रूल्स है, वो सारी चीजें आगे हम इस video में बात करेंगे। तो दोस्तों आप इस video को एंड तक जरूर देखते रहे। तो दोस्तों इस video को स्टार्ट करें, आप जल्दी कर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो best WordPress Cloud Hosting ये जो चीज है ये टोटली डिफरेंट है, तो इस चीज को समझना भी टोटली डिफरेंट तरीके से करना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो अभी हम बाकी चीजों के बारे में बात बात करेंगे, जो हमारा best WordPress Cloud Hosting है वो कौन सा है, इसके बारे में आगे बात करेंगे इस video में। सबसे पहले समझते हैं कि cloud hosting काम कैसे करता है। आपको डिस्काउंट लिंक मिल जाएगा, आपको प्रीमियम थीम्स, प्लगइन्स वगैरह कैसे मिलेंगे, जो कि मैं खुद आपको प्रोवाइड कराने वाला हूं, वो सारी चीजें हम थोड़ा सा अभी एक मिनट इस चीज को समझ के फिर बता दूंगा आपको। तो गाइस सबसे पहले समझते हैं कि कैसे काम करता है cloud hosting. गाइस देखो, यहां पे बीच में आपको एक बड़ा सा सर्वर देखने को मिलता है, ठीक है, और उसके चारों तरफ छोटे छोटे सर्वर्स हैं, ठीक है। इतना समझ लो सबसे पहले। तो अब ये जो बीच का जो सर्वर है इसको हम कहते हैं फिजिकल सर्वर, और बाकी सारे जो है उनको एक बार के लिए हम कहेंगे वर्चुअल सर्वर। देखो इस वर्चुअल सर्वर का मतलब, वर्चुअली वर्चुअल का मतलब क्या होता है, जो कि है नहीं बस है ऐसा दिखावा करते हैं, या फिर यूं कह सकते हैं कि होता सब कुछ फिजिकल में है लेकिन हम उसको जो है यूं कह सकते एक वर्चुअल अलग नाम दे देते हैं। कहने का मतलब अगर कुछ रियल में है तो ये बीच वाला है, बाकी सब तो हम मान रहे हैं कि है, ठीक है, ऐसा हम मानते हैं वर्चुअल के बारे में। वर्चुअल मतलब रियल में होता नहीं है, बस रियल में है ऐसा हम दिखाते हैं, ये मतलब होता है वर्चुअल का। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है। अगर आप देखोगे तो ये बीच वाला जो सर्वर है ये एक फिजिकल सर्वर है और इस डायग्राम के हिसाब से ये सारे वर्चुअल सर्वर्स हैं, ठीक है। अब cloud hosting में क्या होता है, एक फिजिकल सर्वर बहुत सारे वर्चुअल सर्वर के साथ कनेक्टेड होता है, ठीक है। अब क्लाउड सर्वर में यह बोला जाता है कि आपको हंड्रेड परसेंट अप टाइम मिलता है, ठीक है। तो अगर ऐसा है तो अगर इस फिजिकल सर्वर से ये सारे वर्चुअल सर्वर कनेक्टेड है, तो अगर मान लो ये फिजिकल सर्वर बंद हो गया तो क्या ये सारे बंद हो जाएंगे?
ऐसा भी लगेगा आपको, लेकिन गाइस नहीं होता है। अब इस चीज को थोड़ा सा ध्यान से समझने की जरूरत है। ऐसा इसीलिए क्योंकि cloud hosting में क्या होता है कि ये जो फिजिकल सर्वर है ये डेफिनेटली ये सारे वर्चुअल सर्वर के साथ कनेक्टेड है, लेकिन इनमें से कोई भी वर्चुअल सर्वर्स नहीं है। इस डेफिनेशन में इन सबको वर्चुअल सर्वर बोला जाता है, लेकिन ये सब अपने आप में एक एक फिजिकल सर्वर से जो दुनिया के अलग-अलग लोकेशंस में रखा जाता है, ठीक है, अलग-अलग लोकेशन, अलग-अलग डाटा सेंटर्स में रखे जाते हैं इनमें से हर एक सर्वर को, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि ये सारे अगर फिजिकल सर्वर है तो इसको चालू रहने के लिए इस बीच वाले सर्वर की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, ये बात जरूरी जरूर है कि ये सारे सर्वर इसके साथ कनेक्टेड है। कनेक्टेड इसलिए क्योंकि जो हमारी website होती है वो जब हम होस्ट करते हैं तो किसी दुनिया के किसी एक सर्वर में उस चीज को किया जाता है, ठीक है। फिर इस सर्वर से सिर्फ डाटा ट्रांसफर होता है इन सभी सर्वर्स में। इस इन सारे सर्वर को चालू रखने के लिए इसका चालू होना जरूरी नहीं है। एक बार हम website होस्ट करते हैं तो हमारा सारा जो website जो भी बनाते हैं उसका डाटा इसके अंदर आता है, फिर उस डाटा को इन सभी में ट्रांसफर कर दिया जाता है, ठीक है। अब अगर ये बंद भी हो गया ना तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये सब चालू रहेंगे। अब इनमें से कोई एक बंद हो गया ना तब भी उस सा, वो सारे हमारे website की सारी कॉपी इन सब में पड़ी रहेगी। तो इसीलिए कहते हैं ये सारे जो वर्चुअल सर्वर है ये भी एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है किसी ना किसी फॉर्म में, है ना। ये लाइंस जो बीच में लाइंस है वो ये बताती है कि ये सारे जो वर्चुअल सर्वर है वो एक दूसरे के साथ भी कनेक्टेड है और इसके साथ भी कनेक्टेड है। तो ये सब कुछ मिलाकर हम कहते हैं cloud hosting या क्लाउड सर्वर हम इसको कह सकते हैं, ठीक है। देखा जाए तो क्लाउड सर्वर ही होता है। होस्टिंग तो जब हम उसे बेचते हैं, website में किसी चीज को रख के बेचते हैं तो उसको हम cloud hosting बोलते हैं। लेकिन cloud hosting नाम की कोई चीज नहीं होती, क्लाउड सर्वर ही होता है, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि अब मान लो कि ये बीच वाला बंद हो गया तो ये सारे 10 के 10 वर्चुअल सर्वर्स चालू रहेंगे, क्योंकि ये अपने आप में एक फिजिकल सर्वर्स है। वो तो बस चलो इस डेफिनेशन के हिसाब से ये सारे वर्चुअल सर्वर्स में काउंट होता है, लेकिन ये सारे के सारे अपने आप में फिजिकल सर्वर है जो कि अपने दम पे चलते हैं, उसको बीच वाले सर्वर की जरूरत नहीं है। लेकिन जब भी हम website के अंदर कुछ भी नए चेंजेस करते हैं वो इस मेन सर्वर में आता है, फिर उसका जो कॉपी है वो इन सब में भेजा जाता है, ठीक है। और ये इसमें कोई टाइम नहीं लगता है, जैसे ही वो डाटा इसमें पहुंचा इन सभी में पहुंच जाता है, है ना। एक सेकंड का भी टाइम नहीं लगता है इस चीज को, क्योंकि इस तरीके से ये लोग वेल कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो एक दूसरे के साथ ये सब कुछ सारे कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। अब इनको एक दूसरे इसको चलने के लिए ना तो इसकी जरूरत है, ना इसके पीछे वाले की जरूरत है, ना मेन सर्वर की जरूरत है। अपने आप में ये इंडिपेंडेंट भी है कहने को, चलने को। तो, तो इसीलिए क्लाउड सर्वर में क्या रहता है, ये बंद हो जाए, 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 अगर एक भी चालू है ना तो मतलब आपकी website चालू रहेगी। इसका मतलब यह है दुनिया के सभी डाटा सेंटर में एक साथ खराबी तो नहीं आ सकती, है ना। दुनिया में जितने भी जगह पर आपकी वेबसाइट स्टोर है सब जगह एक मान लो कि ये वाला एरिया है जहां पर सुनामी, सुनामी आ गई, तो चलो ये डाटा सेंटर में आग लग गई, ठीक है, तो ये तीन सर्वर जल गए, हम ऐसा मानते हैं, तब भी ये सात तो चालू है और बीच वाला भी चालू है, और बीच वाला चालू नहीं भी है तो फर्क नहीं पड़ता, ये सात तो तब भी चालू है, ठीक है। अगर बाकी सारे इतने दो तीन जगहों पर जब अर्थक्वेक आ गया, यहाँ पे सुनामी आ गई, यहाँ पे तूफान आ गया, तो भी ये एक बच गया तो भी हमारी वेबसाइट चालू, क्योंकि इतना सब कुछ तो हो नहीं सकता एक ही दिन में एक ही जगह पर। अगर मान लो पहले यहाँ सुनामी आई, फिर यहाँ पर तूफान आया, तो सुनामी का जो भी नुकसान हुआ था वो एक महीने में ठीक कर दिया जाएगा, फिर यहाँ तूफान आएगा, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि वर्ल्ड वाइड हमेशा हमारे वेबसाइट को हंड्रेड परसेंट अप टाइम मिलता है, ठीक है। चलो अब ये बात हो गई क्लियर। अब हम बात करते हैं best WordPress cloud hosting कौन सा है, ठीक है। तो चलिए अब हम हमारे डिस्काउंट लिंक और इन सब चीजों के बारे में बात कर लेंगे यहाँ पे। आ, एक सेकेंड, मैं इसको थोड़ा कर देता हूँ, ओके। अब हम यहाँ पे बात करते हैं, ये है हमारा best WordPress cloud hosting जो कि है HostArmada. गाइस देखो यहां पर इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको चीज बता दूं, जैसे कि आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक डिस्काउंट लिंक मिलेगा जिसके थ्रू जाके परचेस, अगर आप इस होस्टिंग को परचेस करते हो, ठीक है, हमारा लिंक का यूज करके, तो आपको सबसे पहले तो आपको मिलेगा 75% का डिस्काउंट। दूसरा, आप जिस प्राइस में आज खरीदोगे उसी प्राइस में रिन्यूअल हो जाएगा। और तीसरी चीज, मैं आपको पर्सनल लेवल पे कुछ प्रीमियम थीम्स और प्लगइन्स दूंगा। पहला रहेगा एक प्रीमियम ब्लॉग थीम जिसका नाम है न्यूज बैंक, दूसरा रहेगा एक प्रीमियम ई कॉमर्स थीम जिसका नाम है वुडमार्ट, तीसरा रहेगा Elementor pro plugin life time unlimited websites के लिए, और rank math premium SEO plugin भी, ये भी अनलिमिटेड जो है आपको वेबसाइट में यूज कर सकते हो, लाइफ टाइम के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। तो आपको इन चारों को लेने के लिए करना है कि हमारे लिंक के थ्रू होस्टिंग परचेस करो। होस्टिंग परचेस करने के बाद इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल आईडी पर मुझसे कॉन्टैक्ट करो, बोलो कि आपने खरीद लिया है, और वो स्क्रीनशॉट खरीदने के बाद जब आप पेमेंट करते हो ना, तब एक रेसिप्ट जनरेट होता है, उस रेसिप्ट का स्क्रीनशॉट लो और मुझे सेंड कर दो, ठीक है। 48 घंटे के अंदर अंदर मैं आपको वो सारी चीजें प्रोवाइड करूंगा जो कि मैंने आपको बताया। तो गाइज अब यहां पर बात होती है कि क्लाउड WordPress hosting क्यों ले जब मार्केट में दूसरे नॉर्मल होस्टिंग है। तो मैंने आपको जैसा कि इस डायग्राम में बताया था, ठीक है, कि एक भी सर्वर अगर चालू रहेगा ना तो आपकी वेबसाइट चालू रहेगी। तो ये चीज सिर्फ और सिर्फ cloud hosting में देखने को मिलता है और कहीं भी देखने को नहीं मिलता। ये होता है सबसे बड़ा रीजन। दूसरा रीजन है स्केलेबिलिटी। आप जब चाहो तब रैम बढ़वा दो, जब चाहे तब स्टोरेज बढ़वा दो, जब चाहे तब बैंडविड्थ बढ़वा दो। हालांकि बैंडविड्थ तो यहाँ पर अनलिमिटेड आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है, इस, इस पर्टिकुलर होस्टिंग में। और रैम भी आपको इतना ज्यादा देखने को मिलेगा कि आपको बढ़वाने की जरूरत नहीं, फिर भी अगर आप बढ़वाना चाहते हो तो बढ़वा सकते हो, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। और सबसे अच्छी चीज तो अप टाइम देखने को मिल जाता है। और गाइस हमारी सबसे बड़ी डिमांड, सबसे बड़ी डिमांड स्पीड। cloud hosting में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होता है अप टाइम और दूसरा होता है स्पीड। ये जो स्पीड वाली जो हमारी डिमांड है ना, इसको फुलफिल करता है cloud hosting, ठीक है। देखो cloud hosting में स्पीड कैसे बढ़ता है, क्योंकि जैसे कि हमने बात किया था नॉर्मल होस्टिंग में क्या रहता है, नॉर्मल होस्टिंग में हमारा जो आ, मेनली हमारा जो website होता है ना वो एक फिजिकल सर्वर पर स्टोर होता है। अगर उस फिजिकल सर्वर कुछ हो गया तो हमारी साइट थोड़ी देर के लिए तो बंद हो जाएगी, जब तक वो सर्वर ठीक नहीं हो तब तक हमारी साइट बंद हो जाएगी। लेकिन इसमें बंद नहीं होती और फिजिकल सर्वर एक जगह रखा जाता है। अगर आपने एशिया का डाटा सेंटर लिया तो वो मुंबई में है तो मुंबई में ही है, है ना। लेकिन इसमें क्या रहता है, वर्ल्ड के बहुत सारे लोकेशंस पर रखा जाता है और इतना ही नहीं, ऊपर से सीडीएन और देता है ये कंपनी आपको। तो सीडीएन से क्या होगा, आपके नजदीकी सर्वर में भी, यानी कि मान लो कि आप रहते हो दिल्ली में, आपका मेन सर्वर है मुंबई में, तो मुंबई और दिल्ली के बीच में थोड़ा सा गैप है, उस गैप को फिल करने में जो टाइम लगेगा वो मान लो कि आधा सेकंड का टाइम लगेगा, ठीक है। तो अब ये आधा सेकंड में अगर आपको लगता है कि नहीं ज्यादा है, तो गाइस सीडीएन होने की वजह से वो आप दिल्ली में रहते हो तो आपको दिल्ली के दिल्ली में जो नजदीकी सर्वर है वहां से आपकी website उठा के आपको दिखाया जाएगा। तो सीडीएन दुनिया भर के सर्वर्स में आपकी website की कॉपी को रख देता है, जिसकी वजह से आप जब भी कोई भी किसी का भी website ओपन करोगे तो वो आपकी नजदीकी लोकेशन से उठ के आपको दिखाएगा, इसलिए स्पीड उसकी बढ़ जाती है, है ना। चलो ये बात हो गई। तो सीडीएन होना भी इस website के, इस HostArmada कंपनी का एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज है। बाकी हम बात कर लेते हैं इनके आ, क्या बोलते हैं हम, सर्वर लोकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। एक बार हम नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर सर्वर लोकेशन ये रही। cloud hosting में जब भी आप cloud hosting लेने जाते हो तो आपको दुनिया के बहुत सारे लोकेशंस में सर्वर देखने को मिलते हैं। इतने सारे, इतने लोकेशंस आपको किसी दूसरे होस्टिंग कंपनी में नहीं मिलेंगे। तो आप देख सकते हो ये है हमारा इंडिया। इंडिया में आप देख सकते हो मुंबई में भी है और चेन्नई में भी है, दो जगहों पर सर्वर है। और बाकी अगर आप देखोगे यहाँ पर पास में और क्या सिंगापुर में है, ठीक है। और यहाँ पर आपको जकार्ता में मिल जाएगा, और यहाँ पर आपको ऑस्ट्रेलिया, और इधर आपका जापान है, ठीक है। जापान में टोक्यो में भी है, ओसाका में भी है। और ये आपका एरिया बन जाता है मिलान, मैड्रिड, लंदन, ये पूरा जो है यूरोप है, यूरोपियन सर्वर्स है ये सारे के सारे, ठीक है। तो एम्स्टर्डम, लंदन और स्टॉकहोम, इन सब जगहों पे आपको मिल जाता है। अब यहां पर आते ही ये हो गया ब्राजील, यानी कि ये हो गया साउथ अफ्रीकन कंट्रीज, और ये है हमारे यूएस, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स, फ्रीमोंट, डलास, फ्री, यहाँ पर आपको फ्रीमोंट, लॉस एंजलिस, और इसके अलावा अटलांटा, मियामी, शिकागो, टोरंटो और न्यूयॉर्क, इन सभी जगहों पर आपको सर्वर देखने को मिलता है। मतलब कुल, कुल मिला के पूरे दुनिया में इनका सर्वर अवेलेबल है, ठीक है। अगर कहीं नहीं है तो गाइस रशिया वगैरह में है, तो डेफिनेटली आपको जहां जहां रिक्वायरमेंट है वहां सब इनके सर्वर्स अवेलेबल है। लेकिन इतने भी सर्वर दूसरे कंपनीज के अवेलेबल नहीं होते, कोई भी कंपनी रशिया और ऐसी जगहों पर जो है सर्वर्स नहीं रखती है, ठीक है। <laughs> एक बहुत सारे रीजंस रहते हैं इसके, चलो ये इतना हमें समझने की जरूरत नहीं है। और इनका जो ओवरऑल नेटवर्क स्पीड है ना, ये ट्वेल्व जीबीपीएस है, और ये एक ही एक कंपनी ऐसी है जो बोलती है कि हंड्रेड परसेंट अप टाइम हम आपको देते हैं। बाकी कंपनी 99.9% बोलती है और हंड्रेड परसेंट देती है, क्योंकि वो भी cloud hosting, मैं सिर्फ cloud hosting कंपनीज की बात कर रहा हूँ। नॉर्मल कंपनीज 99.99 बोलती है लेकिन 99.95 भी देती है। लेकिन ये कंपनीज cloud hosting जैसे ही शुरू हो गया, वहां पर आप ये मान के चलो बोले नहीं बोले चाहे कुछ भी हो, हंड्रेड परसेंट अप टाइम आपको मिलेगा। तो ये cloud hosting, कोई भी कंपनी से cloud hosting ले लो, आपको हंड्रेड परसेंट अप टाइम तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। हाँ, सर्वर्स कम ज्यादा हो सकते हैं, सबसे ज्यादा सर्वर्स इन्हीं के हैं पूरे वर्ल्ड में, HostArmada के ही है। ट्वेल्व जीबीपीएस का यहाँ पर आपको जो है नेटवर्क स्पीड जो कि बहुत ही ज्यादा होता है, है ना, क्योंकि गीगाबाइट में है यार, गीगाबाइट में है स्पीड ना, यहाँ पे मेगाबाइट की बात नहीं हो रही, यहाँ पे गीगाबाइट की बात हो रही है, बहुत ज्यादा होता है ट्वेल्व जी बी पी एस, ठीक है। इतना तो हमारे देश में इंटरनेट की स्पीड भी नहीं है। तो अगर ओवरऑल अगर पूरे वर्ल्ड इंडिया के सबसे पावरफुल इंटरनेट की स्पीड उठा लेना तब भी इससे कम मिलेगा ना, तो बहुत फर्क पड़ जाता है इसमें। अब बात कर लेते हैं थोड़ा प्राइसिंग वगैरह के बारे में, प्लान्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पर से कोई भी होस्टिंग लेते हो, कोई भी प्लान ले लो, आपको मिलेगा free SSL, free website migration, free web server cache, free C panel, free daily backup, free domain, free CDN, ये सारी चीजें आपको मिल जाएगी, ठीक है। हाँ, अब डोमेन के लिए कंडीशन है कि आपको कम से कम एक साल का होस्टिंग लेना है, और डेफिनेटली होस्टिंग तो सब एक ही साल का लेते हैं, है ना, इसमें कोई डाउट नहीं रहता है कभी भी। तो क्लियर बात है कि एक साल का मंथली वाला मत लेना, क्योंकि मंथली वाले में आपको फ्री डोमेन नहीं मिलेगा, 45 डेज की मनी बैक गारंटी नहीं मिलेगी, ठीक है। और गाइस सीधी बात है, मंथली कॉस्टली बहुत ज्यादा पड़ता है। अगर आप यहाँ पे देखोगे, अगर आप तीन साल के लेते हो तो सिर्फ ढाई डॉलर देना है एक महीने के, और आप एक महीने के लिए लेते हो तो एक ही महीने में तेरह डॉलर होगा, तो मतलब छह महीने का पैसा तो आपको एक ही महीने में देना पड़ जाएगा। तो मंथली लेना तो बेवकूफी है, ठीक है। बाकी आपके पास तीन ऑप्शन है यहाँ पे, स्टार डॉग, वेब और स्पीड रीपर। तो मेरे नजर में अगर मैं जिस तरीके से इन प्लान्स को देखता हूं, तो अगर मुझे कोई पूछे कि आप कौन सा प्लान लोगे, तो मैं सीधे सीधे बोलूंगा स्पीड रीपर लूंगा, ठीक है। क्योंकि स्पीड रीपर इसलिए लूंगा क्योंकि ये वर्ल्ड का बेस्ट प्लान है, इससे बढ़िया प्लान पूरे वर्ल्ड में किसी भी होस्टिंग कंपनी के पास है ही नहीं, ये एक रीजन है। लेकिन अगर कोई मुझे बोलेगा कि नहीं आपके पास बजट इतना नहीं है, पांच डॉलर का बजट नहीं है आपके पास, फोर पॉइंट नाइन फाइव है, हालांकि अगर पांच डॉलर आपके पास महीने के सिर्फ तीन डॉलर का बजट है, ठीक है, उससे उसमें आप लो बेस्ट वाला, ठीक है, तो एक ही ऑप्शन है यहाँ पे, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ पर हमारे एक वेबसाइट को होस्ट करने के लिए हमें जो रिक्वायरमेंट चाहिए, एक तो छोड़ो, आप अगर मान लो यहाँ पर पचास वेबसाइट भी आपको होस्ट करना है तो भी ये वाला प्लान बहुत तगड़ा है, बहुत तगड़ा है। यहाँ पे आपको टू कोर सीपीयू मिल जाता है यार, टू कोर सीपीयू बड़ी बड़ी कंपनियां अपने बड़े बड़े प्लान्स में भी टू कोर सीपीयू नहीं देती है, ठीक है। उसी बड़ी कंपनी के लिस्ट में एक कंपनी है HostArmada भी, लेकिन इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने टू कोर सीपीयू दिया है अपने सबसे सस्ते वाले प्लान में। लेकिन बस बात यह है कि अगर इस होस्टिंग प्लान को मैं लेता हूं ना, तो मेरे पास इतना पावर है कि मैं यहाँ पे कम से कम पच्चीस वेबसाइट होस्ट कर सकता हूं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमें एक ही वेबसाइट होस्ट करने देते हैं, है ना। इतना पावर तो दे दिया, लेकिन सब एक वेबसाइट में यूज करेगा। तो एक तरह से देखा जाए तो अच्छी बात है, क्योंकि आप यहाँ पे एक ही वेबसाइट होस्ट करोगे और सारी की सारी ताकत इसको अकेले को मिलेगी, तो बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस ये देने वाली है। आप वर्ल्ड किसी भी होस्टिंग कंपनी, किसी भी होस्टिंग प्लान को कंपेयर कर लो, इस प्लान के साथ कोई मुकाबला नहीं रहेगा। और आप सोचोगे कि यार बाकी सारे फीचर्स कहाँ गए जो बाकी सब तो सब कुछ यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगी, ठीक है। सारे फीचर्स यहाँ पर नीचे, तो आप इसको आराम से बैठ के देख सकते हो। और बता दूं मैं आपको, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है यहाँ पर, ठीक है। ये आप कंफ्यूज मत हो जाना इस थर्टी थाउजेंड को देके सिक्सटी थाउजेंड को, ये एक लाख बीस हजार को देके कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको बैंडविड्थ अनलिमिटेड मिलने वाली है, ठीक है। ये देखो एक्सेप्टेबल यूसेज लिखा हुआ, एक्सेप्टेबल यूसेज का मतलब है कि अनलिमिटेड बैंडविड्थ।
अब एक्सेप्टेबल का मतलब अनलिमिटेड कैसे हुआ, ये सोच रहे होंगे ना। तो गाइस क्या है, जब तक आप बोट ट्रैफिक नहीं भेजते हो तब तक ये अनलिमिटेड मिलेगा। जिस दिन आपने बोट ट्रैफिक भेज दिया थर्टी थाउजेंड आपको लिमिट कर दिया जाएगा, ये है इसका मतलब, ठीक है। तो बोट ट्रैफिक मत भेजना। बोट ट्रैफिक मतलब अपने साइट का ट्रैफिक बढ़ाने के लिए सॉफ्टवेयर का यूज करके ट्रैफिक भेजना, उसको बोट ट्रैफिक भेजना बोलते हैं। जब तक आपके साइट पर सिर्फ इंसान आते रहेंगे अनलिमिटेड बैंडविड्थ हैंडल कर लेगा, और जिस दिन इनको पता चल गया कि आप बोट ट्रैफिक भेज रहे हो तब आपको थर्टी थाउजेंड पे लिमिट कर देंगे। अगले महीने फिर से आप बोट ट्रैफिक नहीं भेजोगे, वापस आपका अनलिमिटेड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये चीज का ध्यान रखना है, बोट ट्रैफिक मत भेजो, क्योंकि यार गूगल ये तो फिर भी माफ कर देंगे, होस्टिंग कंपनी तो गूगल माफ नहीं करेगा, तो वो मत करना, ठीक है। तो यहाँ पर बेस्ट वैल्यू प्लान तो इसको बोल रहे हैं, लेकिन गाइज मेरे हिसाब से अगर आप इतना खर्च कर सकते हो तो आप इतना भी खर्च कर सकते हो। बाकी तो ये प्लान भी वर्ल्ड के बेस्ट प्लान में से एक है। आप अगर देखोगे तो वर्ल्ड में इससे बढ़िया प्लान शायद एक या दो प्लान होगा, और वो भी लेने के लिए आपको कहीं ना कहीं ना कहीं महीने के पंद्रह से बीस हजार रुपए देने पड़ेंगे। ऐसा प्लान किसी और होस्टिंग कंपनी से लेना हो ना जिसमें फोर कोर सीपीयू मिल रहा है, तो महीने के आपको कम से कम हजार पंद्रह सौ से लेकर दस हजार से पंद्रह हजार तक का देना पड़ेगा फोर कोर सीपीयू और फोर जीबी रैम के लिए, ठीक है, जो कि यहाँ पर आपको सिर्फ तीन सौ चालीस रुपए मिल जाती है पर मंथ, ठीक है। तो आप ये चीज स्टार्ट कर सकते हो। और तीन साल का मैं आपको कहूंगा कि सबसे बढ़िया ऑप्शन, सबसे ज्यादा सस्ता आपको यहीं पड़ता है। बाइनली में भी ज्यादा महंगा नहीं होता है, फोर पॉइंट थ्री नाइन ही हो रहा है यहाँ पर, और एनुअली लेने जाओ तो फोर पॉइंट सिक्स सिक्स ही हो रहा है यहाँ पे, कोई बहुत ज्यादा महंगा नहीं हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको फोर पॉइंट वन वन, या यानी कि आपको यहाँ पे तीन सौ चालीस रुपए लग रहे थे, एनुअली लेते लेते यहाँ पर आपको तीन सौ अस्सी रुपए लग जाएंगे, बस यही फर्क है, और ज्यादा नहीं है। तीन सौ अस्सी भी नहीं, उससे थोड़ा कम लगेगा, तीन सौ सत्तर ऐसे आसपास लगेगा, ठीक है। तो कोई बहुत ज्यादा महंगा नहीं, लेकिन एनुअली, बाइनली या ट्राइनली लेना, मंथली लेना जाओगे तो गाइस सीधा बीस डॉलर हो जाता है, बेवकूफी है वो, ठीक है। तो वो कभी मत करना। तो गाइस मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डिस्काउंट लिंक मिल जाएगा, और हमारे लिंक के थ्रू होस्टिंग परचेस करने के बाद इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के ईमेल आईडी पर आप मुझे बता देते हो रेसिप्ट सेंड करके कि आपने खरीद लिया है, तो मैं आपको वो चारों प्रीमियम थीम्स और प्लगइन्स प्रोवाइड कर दूं जिसके बारे में हमने इस वीडियो में शुरू में बात की थी, ठीक है। तो गाइज कोई भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लेना, और वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों मुझे भी देखिए आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियो उनको जरूर देखना चाहिए, उनको देखने के बाद आपको WordPress रिलेटेड चीजें भी और भी ज्यादा क्लियर हो जाएंगे। और गाइस अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि इससे हमारे आगे आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।